इसका अगर मैं ऐसे हटाता हूँ गया पानी में गया यह यह लो लाइट के लो भाई काम करना शुरू कर चुका है काफी अच्छा प्लो बना रहा देखो बीड़ सुरौर इची की अपड़ीट वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों और मुस्ट टीर मैंने हो चुक है उस टैंक को सेट अप कियो है और अभी देख लेते हैं उसका हालत कैसा है स्वर्स लूप में भी अप लोग यहाँ प yre देखके काफी कुछ नोटिस करोगे मैं पहले कलियर कर दो इसमें काफी सारे स्नेิल्ख बढ़ चुक community बहुत यह बहुत सरे ग्लास अःल्गी पशिके प्लांट्स की थोड़ी बहुत अच्छी खासी ग्रोथ हुई है पीछे में पॉलिस पर्मा नीचे में ड्वाफ से गिटेरिया यहां पर लूपिंग स्टार्ट कर चुका है अपने पैर कदम बढ़ा रहा आगे के तरफ जो की काफी अच्छी बात है और जैसे कि मैंने पहले ह कि बताया था एक अपडेट में कि यहां पर देख सकते हो केच्छोग वैसे मट्टियां बाहर आ रही है लेकिन उसका मेरे पास अभी कोई सल्यूशन वैसे है नहीं फिशस अभी मस्त घूम रही है वाटर रेन भी थोड़ा सा हुआ है और मोस्ट इंपोर्टेंटली वाटर पर यह काम कर रहा है तो पाउरफुल और गुद लाइटिंग फ्यू मोमेंट्स लेटर यह लोग लाइट के लोग भाई आपकल वाले लाइट से चाम चलाते दूस्तों यहां पर देख सकते हो उपर में जैसे कि मैं बता रहा था यह वाटर लिली वाटर लिली है कौन सा है पता नहीं अभी देख सकते हो मिजोरेटी वाले पते ऊपर में आकर ऐसे बड़ लहा है जो कि मैं नहीं चाहता ऐसे बढ़े मतहरा ऐसे बड़ो नीचे बढ़ो यार यह जो पते आ रहा रहा उपर में छामने के लिए यह मेरे को कुछ वैसे खास नहीं लग रहा है क्योंकि हाला कि लुक देते हैं बट ये दिखते हैं नहीं है धके जाता है इसी के वैसे इनको भी हम थोड़ा सा काटा कुटी करेंगे सबसे पहला काम तो मेरे को लग रहा ग्लास क्लीनिंग वाला कर लेना चाहिए और फिर हम यहां से कुछ सैफन करके चीजे निकालेंगे ग्लास क्लीनिंग का काम तो हो गया बोथ अंदर से और बाहर से अब सैफन वाला काम हमें करना पड़ेगा यानि के जो भी डِبरी, कच्ड़े नीचे में दिखेंगे हमको जो अन। लगेंगे उनको सैफन करके हम बाहर निकालेंगे तो अब जैसे कि हम पुराना पानी इसमें से निकाल चुके हैं इस चीज़ को हम थोड़ा सा अरग तरीके से करेंगे अभी मैं पानी इसमें वापस पिल कर दूँगा नया and then फिर हम plantation करेंगे वापस काट के फिर place करेंगे वेकास ऐसे देखने पर मेरे को पता नहीं चल रहा कि कौन से plant कौन से leaf को मेरे को रखना चाहिए और किसको काट के हटा देना चाहिए तो according to जो water level होगा उसके हिसाब से हम करेंगे ये काम या फिर जो दिख रहा है मेरे को ऊपर वाले जो पार्ट में है तो उनको काट दूँगा and then फिर मैं waterfall करूँगा ओके चलो यहाँ पर water हो चुक है फिल पीछे से हम लोगोंने कुछ polys parma का stems काटे था उसको हम place करेंगे and then फिर हम filtration वाला काम पर move on करेंगे तो जो भी यह tank एक डिड़ मैंना चला है उस time तक इसमें कोई फिल्टर रिशन वगेरा नहीं था तो इस बार हम add करें एक hang on back filter जिसमें built-in surface skimmer भी है तो चलो पहले उसको unbox करते हैं तो यह रहा हो filter जिसको मैंने recently खरीद के लाया पहले clear कर दो यह कोई sponsor वीडियो नहीं है लेकिन अगर आपको यह product पसंद आता तो खरीद सकते हो तो सबसे पहले इसकी unboxing करते हैं खोलते हैं इसको देखते हैं अंदर में क्या सब समान दिया है जैसा कि मैं बोल रहा था यह skimmer वाला पार्टी देख सकते हो यह है यहां से अंदर में पानी जाएंगे surface वाले एरिया पर यह according to the level यह adjust हो जाएगा unboxing charm everybody चलो आओ देखते हैं क्या है इसके अंदर यह plastic के सहित है चलो यह तो निकला main material यह रहा अंदर में देखते हैं क्या है यह एक छोटका सा क्या चीज दिख रहा मेरे को I have no idea यह क्या है इसको अब यह कुछ है एक दो तीन ओ यह क्या बायो बोल्स टाइब कुछ चीज है मतलब इसमें बेनिफिशल बैक्टेरिया कॉल नाइज होंगे I am not sure यह बॉल्स क्या चीज के है मेरे को थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा इसके बारे में अगर यह बायो बॉल्स है तो काफी बढ़िया बात है नहीं तो इसको हम फिक देंगे ऐसे इसका मेकैनिजम काम करता होगा जहां तक मेरे को लग रहा है पूरा खुला खाली कर दिया मैंने यह बस प्लास्टिक का डबा बच चुका है इसका मोटर भी मैंने यहां पर निकाल दिया जहां तक मेरे को लग रहा है यह बायो बॉल्स हैं और यह सिरामिक बॉल्स हैं beneficial bacteria के लिए यह levels हैं उसके बहुत सारे मतलब ऐसे पास-on होके आएंगे यह रहा कुछ sponge filter वाला filter इसको assemble करने के लिए कोई भी हमें manual के दरकार नहीं पड़ेगी हम लोग ऐसे खिलाड़ा है दोस्तो चलो इसको fix करते हैं कैसे करते हैं ओ यह तो काफ़ इंट्रेस्टिंग है adjustable मतलब यह बड़ा भी हो सकता है छोटा भी हो सकता है क्या फिस चीज बनाई है यह तो मेरे को अभी तक समझने है इसका क्या हिस्तमाल है कहां पर यह प्लेस होगा ओ यह तो यह तो यहीं पर दिया हुआ है नीचे में देख सकते हो इसका ऐसे मैंने प्लेस कर दिया देखो देखो चलो ड्रोइंग भी काम आता है मतलब पिक्चर भी काम आता है क्या बोलते हो इधर पर रखे के साइड पर कर दें यहां पर तो स्कीमर का गड़बड हो गया भाईस आप देख सकते हो वाटर लेबल से यह काफी नीचे आ चुका है आप एक उस मोटा वाला पाई पूपर में है यानि कि मेरेको इस टैंग का basically मेरेको वाटर लेबल थोड़ा सा कम करना पड़ेगा यहां पर देखो एक कमाल हो गया यहां पर लगाते है यह लाइट ओन हो चुका है दोस्तो यह स्ल फिलिंग लाइट है एक फिल्टर चलाने के लिए मेरे को इतना पानी कम करना पड़ेगा ये तो गड़बड लग रहा है रे बाबा एक लाइट कमपेरिजन कर लेकिया दोस्तों अभी जो लाइट देख रहे हो वो 9 वाड का है इसे चेंज करते हैं अब जो लगा वो 15 वाड का है इस तरफ इसके अंदर में तब जाकर यह शायद काम करना स्टार्ट करेगा अफ लो उस तरफ से आके इस तरफ आने लगा वो गया यह प्रोसेस कंप्लीच यहां पर देख सकते हो इसी तरीके से यह काम करना शुरू कर चुका है काफी अच्छा फ्लो बना रहा देखो अब इ थोड़ा सा ब्लॉकेज मिलेगा वांसे बड़े बड़े पत्तों के साथ और फिर ऐसे पानी आके सारी गंदूला अभी तो उड़ाए गाई वैसे गंदूला पंती तो होई रहा है अभी थोड़ा बहुत लेकिन हाँ एडजस्ट हो जाएगा यह कुछ देर में फिल्टर का के तरफ यह अगर घूमती है तो फ्लो कम रहेगा तो इनके लिए ज्यादा कमफरडेबल एरिया होगा मैं इस बेड़ा फिश को उतना दा फ्लो पसंद है नहीं जैसके मैंने पहली बोला था तो इसका मेरे बास साल्यूशन है यह बोटल इस बोटल के साथ हम इसका फ्लो कर लेना है यहां से इस तरीके से और जिस एंगल में रखोंगा उसी एंगल में यह फ्लो बनाएगा फिल्टर के उस उपर वाले पार्ट में मैं इसको अटैच कर दूंगा ऐसे मोड के जो भी फ्लो मेरे को ऐसे बनाना है वो इस तरफ आएगा भी मी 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 प्लास्टिक पीस की सबसे अच्छी बात क्या है इसको हम लोग जैसे चाहे वैसे अजस्ट कर सकते हैं अब मेरे को यह एकदम पर्फेक्ट लूप में देख रहा मतलब पानी ऊपर के तरफ मारा उपर में फ्लो बना रहा और यह इस तरफ कम आरा मतलब नीचे के तरफ यह कम मारेगा तब अब फिल्टरीशन ऐसा हो चुका है मशलिया भी खोश टैंग भी खोश प्लांट्स भी खोश हम भी खोश चलो बहुत ही बढ़िया बिड़ा फिश को लाइफ चीजे खाना पसंद है तो यहां पर मैंने बहुत सारे मॉस्किटो लारवा छोड़े हैं देख इस टैंग को डिकूरेट करते समय आफ नोडिस्ट कि यहां पर बहुत सारे मेरे को अन्वांटेट स्नेल्स देख रहे हैं जो कि हमारे प्रीशियस पत्तों को खा सकते हैं तो उसका सिंपल सॉल्यूशन आइब हीर देखो मेरे हाथों में क्या है यह है चुटका सा असेसियन स्नेल जो की दूसरे स्नेल्स को खाता है इसको द्रॉप करता जाओ तो अभी अभी मैंने इसको अंदर में फीक है एंड यह अराम करेगा थोड़ा देर उसके बाद यह अपने काम पे लग चाएगा यह काफी किफाईती सस्ता और स्वरल तरीका है बेसिकली यह क्या करता है अंडो को भी खा जाता है छोटे बड़े साल स्नेल्स को तो खाएगा ही साथ में जो अंडे स्पॉन करेंगे उनको भी यह खा जाएगा जिस टैंग में मेरे को स्नेल्स रखने हैं उनको मैं रहने देता हूँ उसमें कोई एससेसियन स्नेल नहीं जाते हैं लेकिन जिन में मे मेरे को नहीं लगता कि स्नेल की भरमार चाहिए मेरे को तो उसको ओमिट करते हुए इदन को एक दो को इंट्रिड्यूस कर देता हूं और उसके साथ ही मैंने एक अनूबियस प्लांड वियां पर डाला है देख सकते हो तो नेक्स दिन हो चुका है दोस्तो टैंक हो चुका है मस्त क्लीन लेकिन अभी इसको थोड़ा सा गंदोला करने का समय आ चुका है इसको मैंने बॉल करके रखा था ठीक से दिखाओं इसमें मदलब टैंस छोड़ चुका है यह लीव और भी छोड़ देता अगर मैं इसको रात बर छोड़ता तो लेकिन ऐसा कुछ नहीं है अभी रिसेंडली मैंने बॉल करा दू-तिन घंटे पहले तो अभी देख सकते हो मैंने कुछ पत्ते भी फेक दिये इसके अंदर यह इंडिन आमन लीफी है और यह हो चुका है और इसका काम खतम अब देख सकते हो थोड़ा पानी पीलिया पीलिया सा लग रहा है वो क्लियर आउट हो जाएगा अब को सब फिल्टर चला रहे हम और यह ज्यादा टाइम भी नहीं लेगा दूर से देखा तो सर्फेस में मूवमेंट काफी बवाल लगा पीलिया एकदम नैचरल लुक दे रहा तो नेक्स दिन आ चुका है दोस्तों अभी देख सकते हो पानी हो चुका है क्रिस्टल यलो यानि कि इसमें कुछ भी अमरेकों होते हुए नहीं दिख रहा है और यह टैंक हो चुका एकदम स्टेवल अब मैंने इसमें यह पीलिया पानी क्यों डाला था इसका मेजर कारण यह है कि एंटी बैक्टेरियल होता है बिड़ा फिश को फिन रॉट होने का चांस काफी जादा होता है तो उसको यह मिनिमाइज करता है इसी के लिए मैं इसमें डाल के रखता हूं और इनके नैचरल हैबिटाड में बहुत सारा बेनिफिशल बैक्टेरिया रहता है तो इसलिए यह है होपफुली यह वाली वडिया आप लोगो पसंद आई होगी यह कैसा लगा आपको सेट अप एक मंथ अपडेट आप पता सकते हो इसको हम और बढ़ने देंगे और हम मिलता है इन दे नेक्स्ट एपिसोड अप सम्थिंग इंटरेस्टिंग हो तब तक लिए सिव इन दे नेक्स वान टाड़ा हो सकते तो फ्यूचर में मैं कुछ और फीमेल से इंसपे इंटर्डियूस करने के लिए लेकिया हूं और अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि अब क्या देखें तो यहां पर देख सकते हो कैसे मैंने एक ब्लैक वाटर टैंक सेटप करा